हेलो आपडिवान वेलकम टू मारे यूट्यूब चैनल देखे आज हम बनाएंगे ये स्लीफ्स कि हम ये स्लीफ्स हमने किस तरह से बनाई है यहां पर ये मैंने 40 फंदे डाले हैं इसमें और 40 फंदे डालने के बाद ये सिंपल सा बॉडर किया है एक सीधे एक उल्टे का ये देख सकते हैं डिजाइनर फंदे डाले हैं और उसके बाद एक सीधे एक उल्टे का इसमें बॉडर किया है सेम स्वेटर वाला ही पैटर डाला है और हर छे सलाई पर एक एक फंदा दोनों ही साइड से बढ़ाया है सीधी सलाई पर उल्टी सलाई हर 6 सलाई के बाद आपको एक एक फंदा बढ़ाना whats भणाय है इन फंदों को बढ़ाया है तो बहुकर यह आप दे के हमारे 40 फंदेशν हो गये हैं 60 आप अगडर आप देखें, तो 40 फंदेशं हम काफी बड़ी स्वेटर में डालते हैं, छोटे बच्चे के लिए हम 30-35 फंदे डालते हैं, बट ये बेबी वूल है, काफी बारीक वूल है, ये देखी, वूल का भी काफी एफेक्ट पढ़ता है हमारे फंदों पर, क्योंकि अगर ये मोटी वूल होती, तो मैं ये 30 फंदे से जादा नहीं रखती, बट इसमें मैंने 40 फंदे डाले हैं, क्योंकि ये वूल ही काफी पतली थी, और आप ये देख सकते हैं, 40 फंदे भी हमारे ये कितने कम आ रहे हैं, अगर आपकी बेबी वूल है, तब तो आप 40 फंदे ही रखी, और अगर आप वर्द मान किये, किसी भ 40 फंदे यहां पर है, और एक एक फंदा बढ़ते हुए हमारे यहां पर बढ़ गए है, 60 फंदे हो गए हमारे, और आप देख सकते हैं, मैं आपको इसकी लेंद दिखा देती हूँ, उसके बाद हम इसको घटाना शुरू करेंगे, 10 इंच की इसकी लेंद है, 10.2 है, ये दे अब हम इसको घटाएंगे, स्लिफ्स को घटाने के अलग-अलग तरीके हैं, बड़ी स्लिफ्स, बड़ी स्वेटर की स्लिफ्स, कार्डिगन की स्लिफ्स किस तरह से घटाए जा सकती है, उसकी वीडियो मेरे चैनल पर पहले से ही अप्लोड है, ये बेबी स्वेटर है, तो इसकी slips को हम यहां से जादा घटाई नहीं देंगे, दो फंदे इस साइड से घटाएंगे पहले और दो फंदे इस साइड से, अब हम इसके फंदे घटा लेते हैं, दो फंदे, तो यह फंदे हम इस तरह से नहीं घटाएंगे, इन फंदों को हम पीछे की साइट से घटाएंगे, ऐसे, दो का एक किया हमने, एक फंदा घट गया, इसको एसी में लिया, और फिर दो का एक घट गया, इस तरह से, फिर यह हम पूरी सलाई इसी तरह से बुनेंगे, सीधी-सीधी, इस सलाई को सीधा-सीधा बुनते हुए हम बना कर पुरा यहां तक कम्प्लीट कर लेंगे, तो दिखी यह राइट साइड हमने बना कर सीधी साइड से कम्प्लीट कर लेंगे, अब हम अपने रॉंग साइड पर हैं, इस साइड से भी हम दो फंदे घटाएंगे, एक फंदे को इसमें ले लेंगे और यह दो, दो फंदे इधर से घट गए हमारे और दो इस साइड से चार फंदे हमारे घट गए, इस सलाई को हम इसी तरह बनाते हुए कम्प्लीट कर लेंगे, उल्टा-उल्टा बुनते हुए, देखी यह सलाई भी हमारी बनकर, देखी यह सलाई भी बनकर हमारी कम्प्लीट है, अब फिर से हम अपने राइट साइड पर हैं, इधर से भी हम फिर से दो का एक करेंगे, अब हम यह एक ही फंदा घटाएंगे, यहां पर सलाई शुरू करते हुए हम एक फंदा घटा रहे हैं, और जब हम इस सलाई का एक करेंगे, यानि कि हम लास्ट में होंगे यहां पर, तब भी हम इन दो फंदों का एक करेंगे, यानि कि सलाई शुरू करते हुए भी और सलाई को एक करते हुए भी, दोनों साइड से हम दो का एक करेंगे इधर से तो हमने दो का एक कर दिया है इसी तरह से अभी हमें इसे बुंदे जाना है अब हम ये लास्ट में हैं लास्ट के दो फंदे हैं हमारे तो इन दो फंदो का भी हम एक करेंगे ये लास्ट में भी दो फंदो का एक कर दिया अब ये सलाई के हम और हम सलाई का ये स्टार्ट कर रहे हैं तब भी हम दो का एक करेंगे बस इसी तरह से हमें इसे बुंते जाना है जितना भी आप इसको घटाना चाते हैं दस बारा सलाई हम इसकी बुन के कर लेंगे उसके बाद हम इसको बंद करेंगे बहुत ही धीला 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 टाइटली बंद नहीं करना है हमें धीला धीला ही करना है वह भी मैं आपको बताते हूं कि हम किस तरह से बंद करेंगे देखिए यह हम सलाई के end में आ गये हैं फिर से हम 2 का एक करेंगे देखिए 2 का एक कर दिया है अब फिर से 2 का एक करेंगे मतलब सलाई के end में और सलाई के starting में हमें 2 का end करते हुए इसी तरह से बुनना है 10 से 12 सलाई पहले हम वह 12 सलाई बना लेते हैं उसके बाद उसको बंद कैसे करेंगे वह मैं आपको दिखाते हूँ देखिए इस तरह से घटाते हुए हमने यह हमारी यह शेप आई है दोनों ही साइट से हमारा यह घटा है इसी तरह से यहां से शेप आई है इसी तरह से यह शेप आई है और यह यहां पर बुनी है मैंने कितनी सलाई मैं आपको शो कर देती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, क्यारा, बारा और एक, तेहरा, तेहरा सलाई लगबग हमने इसमें यह बना ली है अब हम इसको रॉंक साइड है और हम इसको बंद कर देंगे यह बिल्कुल भी टाइट हाथ से बंद नहीं करनी है इसको बहुत ही लूज करना है बंद लूज ने नॉर्मल जैसे हम रखते हैं वैसे करेंगे फंदे को बिल्कुल भी नहीं खेजेंगे यह ठीले ठीले हाथ से हम इसको पूरे को बंद कर देंगे कि सलाइब बनकर हमारी कमप्प्रीट है कि कितना लूज लूज बनकर यह हमने तयार कर लिए इस तरह किसे इसकी शेप आई है अब यह जब स्टिच होएगी तब कि लिली इसकी शेप शो हजाएगी आई हो फ्रेंड आपको यह वीडियो पसंद आई हो वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरी सबी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिलती हूँ अपने नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई